जलवा हो तो चिराग पासवान जैसा, किस्मत हो तो चिराग पासवान जैसा, और माहौल हो तो वो भी हो चिराग पासवान जैसा, क्योंकि पूरे बिहार के साथ साथ झारखंड और उतर प्रदेश में भी चिराग पासवान का पूरा भौकाल मचा हुआ है। और किस तरीके से चिराग पासवान हर जगह छाए हुए हैं, ये सब कुछ आपको बताऊंगा। साथ ही साथ उन्होंने बीजेपी के लिए कौन सी बड़ी बात कह दी है ये भी आपको बताऊंगा, और किस तरीके से उत्तर प्रदेश में जाने के बाद भी बीजेपी का दामन छोड़ने को तैयार नहीं है चिराग पासवान, ये भी आपको समझाऊंगा। लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम है रजत और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। चिराग पासवान का भौकाल और जलवा जो है वो साफ तौर पे देखने को मिलता है। किस तरीके से वो जाते हैं तो युवा उनके साथ एकदम एक सेल्फी लेने को उतावले और बावले नजर आते हैं। और ऐसा ही देखने को मिला जब वो प्रयागराज हवाई अड्डे पे उतरते हैं और लोग उनका स्वागत करते हैं, लोग उनका इस्तकबाल करते हैं, उनके पार्टी के कुछ कार्यकर्ता होते हैं और कुछ आम जनता भी होती है वहां पे। इसके अलावा जो वहां के युवा हैं एकदम से उनके साथ सेल्फी लेने के लिए एकदम तरफरा रहे हैं, जा रहे हैं कि चिराग पासवान के साथ एक सेल्फी मिल जाए। और इतना ही नहीं, झमाझम बारिश हो रही थी कौशाम्बी के अंदर और वहां पे चिराग पासवान को Guard Of Honour दिया जा रहा था और उनकी दीवानगी लोगों में ऐसी कि लोग सर पे कुर्सी रख के उनको Guard Of Honour देते हुए देख रहे थे लोग। मतलब उनकी दीवानगी देखिए कि उस बारिश में भी चिराग पासवान को लोग देखना पसंद कर रहे थे और चिराग पासवान भीगते हुए ये सम्मान जो है वो ले रहे थे। और ये बात बताता है कि चिराग पासवान की दीवानगी जो है वो किस कदर है। और सिर्फ बिहार में नहीं है, सिर्फ झारखंड में नहीं है, बल्कि उनकी दीवानगी उत्तर प्रदेश में भी देखने को मिल रही है कि भाई वो भीग रहे हैं और लोग उनको ऐसे देखने के लिए सर के ऊपर कुर्सी रखे हुए हैं और वो चिराग पासवान को देख रहे हैं। चिराग पासवान जैसा जलवा अभी बिहार में के किसी भी नेता का देखने को नहीं मिलता है। देखिए बिहार में अलग बात है, लेकिन अगर बिहार के बाहर जैसे झारखंड और उत्तर प्रदेश, ये सबको अगर कवर किया जाए तो उसमें चिराग पासवान आपको अव्वल दिखेंगे और आगे दिखेंगे, ये साफ तौर पे देखा भी जा रहा है। वहीं उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ने की बात हो रही है। चिराग पासवान कह रहे हैं कि भाई अब उत्तर प्रदेश में भी चुनाव लड़ेंगे वो। इससे पहले उन्होंने घोषणा किया था कि वो झारखंड में भी चुनाव लड़ने वाले हैं और विधानसभा में अपना हाथ आजमाएंगे। और अब उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में भी जो है वो चिराग पासवान का जलवा देखने को मिलेगा। इसके ऊपर जब मीडिया उनसे सवाल करती है कि क्या अगर आप उत्तर प्रदेश से चुनाव लड़िएगा तो बीजेपी को इससे परेशानी नहीं होगी। तब उन्होंने कहा कि हमारे प्रधानमंत्री जी हम, हम हमेशा से हमारे हित के बारे में सोचते हैं, हमेशा से जो भी उनकी उनके साथ पार्टियां आती है उसके बारे में सोचते हैं और हमेशा से हमें सही तरीके से गाइड करते हैं। वो इस बात से खुश होंगे और इस बात से उनको भी अच्छा लगेगा कि अब मैं उनका साथ देने के लिए उत्तर प्रदेश भी पहुंच गया हूं और उत्तर प्रदेश में भी उनका साथ दूंगा। अब आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि चिराग पासवान मोदी जी का दामन छोड़ने वाले नहीं हैं। लोग कह रहे हैं कि मोदी जी का दामन पकड़ के वो अब वो उत्तर प्रदेश में भी अपना पताखा, अपना झंडा जो है वो लहराने वाले हैं। हालांकि चिराग पासवान की जो युवाओं में दीवानगी है वो किसी से छुपी नहीं है। उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड तो छोड़िए, कई और राज्य हैं जहां पे चिराग पासवान को लोग खूब पसंद करते हैं और चिराग पासवान के सोच को लोग सैल्यूट करते हैं, सलाम करते हैं, क्योंकि वो हर बार बात करते हैं कि हम बिहार को सबसे आगे लेके आएंगे और बिहार के बारे में सबसे पहले जो है हम बातचीत करेंगे, बिहार को सबसे आगे रखेंगे। अब बात झारखंड की भी कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश में भी चुनाव लड़ने की घोषणा करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि इस बार के विधानसभा में वो वहां से भी अपने प्रत्याशी उतारेंगे और उनका प्रयास है कि वो बीजेपी के साथ ही मिलके वहां पे भी चुनाव लड़ें। अब देखिए इसमें होता क्या है, क्या बीजेपी उनको वहां पे एक्सेप्ट करती है, क्योंकि बीजेपी का वहां पे एक अपना अलग ही जनाधार है, अलग ही वोट बैंक है, तो क्या बीजेपी को चिराग पासवान की वहां पे जरूरत है या नहीं, ये तो आने वाला वक्त और UP में होने वाले विधानसभा के बाद ही पता चलेगा। बाकी चिराग पासवान के अगर भौकाल की बात की जाए, जलवा की बात की जाए, किस्मत और नसीब की बात की जाए और अभी उनके वक्त की बात की जाए, तो ये सब कुछ चिराग पासवान के फेवर में चल रहा है और चिराग पासवान को इसका अंदाजा भी है। वो चाहते हैं कि अभी सब कुछ ठीक है तो अभी हर एक राज्य में अपना पैर पसारा जाए और अपने पार्टी को राष्ट्रीय स्तर की पार्टी बना दी जाए। इसके ऊपर वो खूब काम भी करते हुए नजर आ रहे हैं। बाकी चिराग पासवान के जलवे को लेके जो उनका भौकाल है, जिस तरीके से युवा उनके दीवाने हैं और अब वो उत्तर प्रदेश में जा रहे हैं चुनाव लड़ने, इस बात को लेके आप क्या सोचते हैं, आपके जहन में क्या कुछ चल रहा है, कृपया कमेंट कीजिए और अपना विचार हम तक पहुंचा दीजिए। बाकी आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मेरा नाम रजत है।